हेलो दोस्तों, मैं हूँ ज्योति और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। आज जो मैं रेसिपी लेकर आई हूँ, ये है तो साउथ इंडियन रेसिपी, पर इसका स्वाद सभी को मन को भा जाता है। तो आज मैं रसम की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे मैं एक हांडी में बनाने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं रसम कितने अच्छे से हमारा हांडी में पक रहा है। रसम बनाने के लिए मैं यहाँ पे पाँच देसी टमाटर को छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसे पोटैटो मैसर की हेल्प से थोड़ा सा दबाते हुए इसका जूस निकाल ले। जूस निकालते समय थोड़ी सा गर्म पानी डालने से क्या होगा, अच्छे से इसका जूस सेपरेट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं अच्छे से हमारा थोड़ी ही देर में ये अच्छे से जूस अलग सेपरेट हो गया। अब इसमें आधे लीटर पानी डालकर इसे अच्छे से और थोड़ी सा दबाते हुए इसका जूस सेपरेट कर लेंगे। ध्यान रखें इसे मिक्सी में ना चलाएँ। मिक्सी में क्या है कि हमारा पल्प बन जाता है और रसम थोड़ा पतला होता है। पल्प बनाने से क्या होगा, वो थोड़ा गाढ़ा बन जाएगा रसम, तो वो टेस्ट नहीं आएगा जो ट्रेडिशनल रसम का टेस्ट आता है। तो मैं आज ट्रेडिशनल अनुसार बना रही हूँ रसम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने कुछ खड़े गरम मसाले लिए, जीरा, गोलकी, छह लहसुन कलियां, थोड़ी सा करी पत्ता, पंद्रह बीस पत्ते। अब इसे सारी चीजों को जार में डालकर थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। रसम को तो ज्यादातर इडली, डोसा, उत्तपम के साथ सर्व किया जाता है, क्योंकि अभी ठंडी का सीजन है तो आप एज ए सूप भी इसे पी सकते हैं, क्योंकि इसमें मैंने कच्चा लहसुन, मिर्च, काली मिर्च जिसे हम गोलकी भी कहते हैं, उसे डाला है। तो ये ठंडियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि ठंडियों में तो खांसी जुकाम चलता ही रहता है। तो आप देख सकते हैं उधर मेरा हो गया। अब एक हांडी में उसे जूस को डाल दिया। अब इसे दो मिर्च को स्लाइस करके डाल देंगे। अब उसे क्रश किया हुआ मसाले डाल देंगे, थोड़ी सा हल्दी, ये हल्दी पाउडर, नमक, धनिया पत्ते को भी डाल दिया। अब इसे एक उबाल आने देंगे फुल फ्लेम पे। जब ये अच्छे से उबाल आने लगे तो इसे लो फ्लेम पे हमें सात से आठ मिनट तक अच्छे से पकाना है, क्योंकि ये ओपन में पक रहा है तो थोड़ा टाइम लगेगा कच्चापन निकलने के लिए। तब तक वो पक रहा है तब तक इसकी तड़का की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने दो चम्मच सरसों तेल में एक चम्मच राई, थोड़ी सा हींग, करी पत्ता, एक मिर्च, सूखी मिर्च को डालकर चटकने दिया है। अब इसे अच्छे से उलटते पुलटते अच्छे से पका लें। अब ये पक गया है हमारा रसम, तो उसी में ये तड़का डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। तो जब भी अगर आपको ऐसे कभी मन करे <laughs> जुकाम खांसी हो जाए तो आप इसे रसम को पी सकते हैं, और ना भी हो तब भी आप पियो, अच्छा ही लगता है। मैं तो फिलहाल आज चावल के साथ सर्व करने वाली हूँ और खाया तो मुझे बहुत अच्छा।